जी हाँ, नमस्कार, आप सभी का Education Knowledge TV YouTube channel पर हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे आप सभी? Haryana Vidhansabha chunav 2024 का ताज़ा सर्वे निकल के आया है सामने। 5 अक्टूबर को हरियाणा में विधानसभा के चुनाव हैं और हरियाणा में 90 सीटें हैं विधानसभा की। अलग अलग जितने भी हरियाणा में जिले हैं, जिले वाइज आपको बताएंगे कि हरियाणा में इस बार किसकी सरकार बनने जा रही है, हरियाणा की आम जनता ने किसके सर टोपी धरने का फैसला लिया है, क्या बीजेपी इस बार फिर से रिपीट होगी या कांग्रेस अपनी सरकार बना पाएगी, या इनेलो जो लंबे समय से इंतजार कर रही है सत्ता का, क्या वो वापसी कर पाएगी, ये आपको बताएंगे। और कहां से कितनी सीटें जीतने का अनुमान है पार्टियों को, आप इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। अंत तक देखिए वीडियो को, वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपकी पसंदीदा पार्टी कौन सी है, कांग्रेस है, बीएस, बीजेपी या फिर इनेलो। ठीक है भाई, सबसे पहले हम बात करेंगे हरियाणा में 90 विधानसभा की सीटें हैं और सोनीपत से हम शुरुआत करेंगे तो सोनीपत में 6 सीटें हैं विधानसभा की और 6 सीटों में से जो बीजेपी है, बीजेपी को 3 सीट मिलने का अनुमान है। जी हाँ, 3 सीट बीजेपी को मिलने का अनुमान है और कांग्रेस को 2 सीट मिलने का अनुमान है सोनीपत से, और बीएसपी और इंडियन नेशनल लोकदल को एक भी सीट मिलने का अनुमान नहीं है। आम आदमी पार्टी और JJP को भी एक सीट यहां से मिल सकती है। अदर्स के खाते में, यानी कि जो निर्दलीय खड़े हुए हैं उनके खाते में एक भी सीट जाने की संभावना नहीं है। बात करेंगे अगले जिले कुरुक्षेत्र की। कुरुक्षेत्र में 4 विधानसभा की सीटें हैं। बीजेपी 3 सीट जीत सकती है कुरुक्षेत्र से और कांग्रेस को भी एक सीट मिलने का अनुमान है। INLD की बात करें तो एक भी सीट यहां पे नहीं मिलेगी। आम आदमी पार्टी और JJP इसको भी एक भी सीट यहां से नहीं मिलेगी। बात करेंगे अगले जिले की, जो अगला जिला है वो पानीपत है और पानीपत में 4 विधानसभा की सीटें हैं। हरियाणा में 4 विधानसभा की सीटें हैं पानीपत में। पानीपत में से 2 सीटें बीजेपी के खाते में और 2 सीटें कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है ताज़ा सर्वे के अनुसार। और आपको बता दें, ये जो ताज़ा सर्वे किया गया है ये आज ही का ताज़ा सर्वे है और लगातार लंबे समय से मेहनत करने के बाद ये जो सर्वे निकल के आया है सामने और आम लोगों ने क्या अपनी राय बताई है उसके आधार पर आपको बता रहे हैं। यानी कि दो दो का आंकड़ा जो है वो पानीपत से निकल के आ रहा है सामने, यानी कि 2 सीटें कांग्रेस जीत सकती है और 2 सीटें बीजेपी जीत सकती है पानीपत से। बात करेंगे अगले जिले की, जो कि फतेहाबाद से, हरियाणा का फतेहाबाद जिला, जिसमें से 3 सीटें हैं विधानसभा की और 3 सीटों में से जो बीजेपी है वो 2 सीटों पर आगे चलती हुई दिखाई दे रही है। कांग्रेस को एक सीट पर ही संतोष करना पड़ेगा, यानी कि कांग्रेस जो है वो एक सीट ही मिल पाएगी इस बार। INLD और बीएसपी को यहाँ पे एक भी सीट नहीं मिलेगी और इस बार JJP जो है पिछली बार 2019 में किंग मेकर साबित हुई थी, इस बार एक भी सीट नहीं मिलेगी फतेहाबाद से। बात करेंगे पलवल की, तो पलवल में 3 सीटें हैं विधानसभा की और 3 सीटों में से बीजेपी को एक सीट मिलने का अनुमान है और कांग्रेस को 2 सीटें मिलने का अनुमान है। बीएसपी, आम आदमी पार्टी यहाँ पे जो एक भी सीट नहीं जीत पाएगी। बात करेंगे अगले जिले सिरसा की, तो सिरसा में 5 विधानसभा की सीटें हैं और 5 सीटों में से 3 सीट कांग्रेस जीतने का अनुमान है, एक सीट बीजेपी के खाते में भी जाएगी यहाँ से, यानी कि सिरसा से एक सीट बीजेपी, दो सीट कांग्रेस जीतने का अनुमान है। वहीं Aam Aadmi party, Indian national Lokdal एक भी सीट जीत नहीं पाएगी। बात करेंगे फरीदाबाद की, तो फरीदाबाद में छः सीटें हैं और छः सीटें हैं फरीदाबाद में विधानसभा की। छः सीटों में से कांग्रेस को तीन सीट, बीजेपी को यहाँ पे दो सीट मिलने का अनुमान है। और हम ऊपर नज़र डालें तो बीजेपी अब तक चौदह सीटें और कांग्रेस भी चौदह सीटों पर आगे चलती हुई दिखाई दे रही है और आम आदमी पार्टी या JJP को तीन सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि हम बात करें तो कांग्रेस और बीजेपी फिलहाल इकतीस विधानसभा सीटों का जो सर्वे है वो निकल के आया है सामने और इकतीस में से जो बराबर का आंकड़ा जो है वो बीजेपी और कांग्रेस के बीच में चला हुआ है, चौदह चौदह सीटें जो बरकरार बनी हुई है। बात करेंगे अगले जिले गुरुग्राम की, तो गुरुग्राम में भी चार सीटें हैं विधानसभा की और चार सीटों में से दो सीटें बीजेपी तो और दो सीटें कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। और बीजेपी को आपको बता दें, बीजेपी जो है वो सोलह और कांग्रेस भी सोलह का आंकड़ा अब छू चुकी है। बात करेंगे अगले जिले करनाल की, और करनाल में जो सीटें हैं वो पाँच हैं विधानसभा की, पाँच में से तीन कांग्रेस जीती हुई दिखाई दे रही है। बीजेपी के खाते में दो सीटें करनाल से भी आती हुई दिखाई दे रही है। बात करेंगे भिवानी की, तो भिवानी जो जिला है उसमें चार सीटें हैं और चार में से दो सीटें कांग्रेस के खाते में और दो सीटें बीजेपी के खाते में भी जाती हुई दिखाई दे रही है। INLD और आम आदमी पार्टी का भी यहाँ से कोई खाता खुलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है और अदर्स को भी एक भी सीट नहीं मिलेगी, इसका भी अनुमान लगाया गया है। बात करेंगे अगले जिले की, और अगला जिला हिसार है। हिसार की सात विधानसभा की सीटें हैं। जी हाँ, ज़्यादा सीटें हैं हिसार में और हिसार में से चार सीटें कांग्रेस और दो सीटें बीजेपी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। और यहाँ पे एक सीट जननायक जनता पार्टी, जो कि दुष्यंत सिंह चौटाला खुद चुनावी मैदान में है, एक सीट अपनी जो है वो बचाते हुए निकालते हुए दिखाई दे रही है। यानी कि एक सीट जो है वो जननायक जनता पार्टी हिसार से निकालती हुई दिखाई दे रही है। बात करेंगे कैथल से। भाई कैथल में जो सीटें हैं चार है विधानसभा की और चार में से दो सीटें जो है वो बीजेपी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। कांग्रेस भी यहाँ पे दो सीटों पर आगे चलती हुई दिखाई दे रही है। कांग्रेस भी दो सीटें कैथल से जीत सकती है। वहीं आपको बता दें और बीजेपी जो है वो चौबीस और कांग्रेस सत्ताईस का आंकड़ा छू चुकी है। बात करेंगे अगले जिले नूह की। नूह में तीन सीटें हैं विधानसभा की और कांग्रेस दो सीटें और बीजेपी एक सीट पर आगे चलती हुई दिखाई दे रही है। एक सीट बीजेपी के खाते में भी जाएगी नूह से और कांग्रेस को दो सीटें। बात करेंगे पंचकुला से। पंचकुला में दो सीटें हैं और कांग्रेस और बीजेपी को एक एक सीट पंचकुला से मिलती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि दोनों ही पार्टियों को एक एक सीट मिलेगी पंचकुला से। बात करेंगे जींद जिले की। जींद जिले में पाँच सीटें हैं विधानसभा की, जिसमें से दो सीटें बीजेपी को और दो सीटें कांग्रेस को, तो एक सीट यहाँ पे आम आदमी पार्टी या फिर जननायक जनता पार्टी निकालती हुई दिखाई दे रही है। एक सीट यहाँ से निकलेगी, चाहे वो जननायक जनता पार्टी निकाले चाहे आम आदमी पार्टी निकाले, लेकिन दो सीटें कांग्रेस और दो सीटें बीजेपी जीती हुई दिखाई दे रही है जींद जिले से। बात करेंगे महेंद्रगढ़ की। महेंद्रगढ़ में चार सीटें हैं और चार सीटों में से एक सीट बीजेपी निकालती हुई दिखाई दे रही है, दो सीटें कांग्रेस, एक सीट यहाँ पे INLD को भी मिलती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि इंडियन नेशनल लोकदल एक सीट यहाँ से निकालता हुआ दिखाई दे रहा है।
हरियाणा की बात करेंगे झज्जर की। झज्जर में सीटें हैं चार, जो कि विधानसभा की चार सीटें हैं झज्जर की। झज्जर में से INLD जो है उसको एक भी नहीं मिलेगी और आम आदमी पार्टी को भी एक नहीं मिलेगी। दो दो का आंकड़ा यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। दो सीटें बीजेपी को तो दो सीटें कांग्रेस को मिलती हुई दिखाई दे रही है। बात करेंगे यमुनानगर की। यमुनानगर में चार सीटें हैं विधानसभा की और चार सीटों में से एक सीट को बीजेपी और दो सीट कांग्रेस और एक सीट जननायक जनता पार्टी निकालती हुई दिखाई दे रही है इस बार। बात करेंगे अगले जिले अंबाला की। अंबाला में चार सीटें हैं। चार सीटों में से बीजेपी को एक सीट, कांग्रेस तीन सीट जीतती हुई दिखाई दे रही है। और अब बात करें कांग्रेस की, जो टोटल सीटें हैं वो इकतालीस हो चुकी है और बीजेपी तैंतीस का आंकड़ा ही छुपाई है। और अब बात करेंगे INLD की तो एक सीट और आम आदमी पार्टी और JJP की बात करें तो छः सीटों पर आगे चलती हुई दिखाई दे रही है। बात करेंगे अगले जिले रोहतक की तो रोहतक में चार सीटें हैं और चार में से दो सीटें बीजेपी तो दो सीटें कांग्रेस अपने खाते में लेती हुई दिखाई दे रही है। और बात करेंगे हम अगले जिले की रेवाड़ी की। रेवाड़ी में तीन सीटें हैं। तीन सीटों में से बीजेपी एक सीट पर जीतती हुई दिखाई दे रही है। कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस भी दो सीटें जीतती हुई दिखाई दे रही है। बात करेंगे चरखी दादरी की तो चरखी दादरी में जो दो सीटें हैं विधानसभा की, एक एक सीट जो है वो कांग्रेस और बीजेपी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। और हम बात करें INLD और आम आदमी पार्टी को एक भी सीट मिलती हुई दिखाई नहीं दे रही है चरखी दादरी से। तो हम बात करें बहुमत का जो आंकड़ा है छियालीस का, तो कांग्रेस बहुमत का आंकड़ा पार कर सकती है और कांग्रेस जो है इस बार सरकार बना सकती है। इस बार जो ताज़ा सर्वे निकल के आया सामने, इसमें कांग्रेस को जो है प्रचंड जीत मिलती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन बीजेपी जो है पिछड़ती हुई दिखाई दे रही है। पिछली दफ़ा इकतालीस सीटें बीजेपी ने हासिल की थी, लेकिन इस बार सैंतीस सीटें पर ही संतोष करना पड़ेगा। वहीं हम बात करें INLD की और बीएसपी की, जो कि एक सीट और आम आदमी पार्टी व JJP को छः सीट मिलने का अनुमान है।